हम सभी को अपना घर बहुत ही प्यारा होता है और घर को हम हमेशा सजाते संवारते रहते हैं और ज़रूरी नहीं है कि घर को सजाने के लिए हमेशा हम मार्केट से महंगे महंगे डेकोर पीस लेके आएँ। हम घर में पड़े ही बेकार चीज़ों से अपने घर को बहुत अच्छी तरह से सजा और संवार सकते हैं। तो हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ अनीता। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ ऐसा ही एक डेकोर पीस बनाने वाली हूँ जिसका हम DIY करेंगे और इसे मैं बेकार चीज़ों से, जो घर में हम चीज़ें फेंक देते हैं, लाने के बाद चीज़ों को यूज़ करते हैं और उसके जो वेस्ट होते हैं उसे फेंक देते हैं, उसी से इसे हम तैयार करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे रेडी करना है। इस Wall Decor को रेडी करने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने ये पिस्ते का छिलका ले लिया है। जो हम पिस्ता खाते हैं उसके ही छिलकों को मैंने फेंका नहीं है, इतने सारे जमा होकर लिए थे। और उसी के साथ ये मैंने ये छोटा सा मिरर लिया है, जो हम पर्स में छोटा सा मिरर रखते हैं उसी को मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, वो ख़राब हो गया था तो उसका मैंने मिरर ले लिया है। साथ ही यहाँ पे ये जो केक लाते हैं उसका जो बेस होता है उसे मैंने लिया है, वो भी मैंने फेंका नहीं है, उसे रख दिया था। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमने मिरर लिया है छोटा सा, उसे इस तरह से जो आ, ये अपना एमडीएफ का बोर्ड है, जो केक का बेस है, उस पर इस तरह से इसे चिपका देंगे। तो फेविकॉल के हेल्प से इसे मैं यहाँ पे इसे चिपका दे रही हूँ। पाँच मिनट में ही मिरर केक के बेस पे चिपक गया है। अब यहाँ पे मैंने ये मोटा वाला लेस मेरे घर में पड़ा था तो उसे मैंने ले लिया है और उसे भी इस तरह से मिरर के साइड में इसे भी चिपका दूंगी तो इस तरह से बॉर्डर बन जाएगा, तो देखने में सुंदर लगेगा। तो यहाँ पे इसे भी मैं ये फेविकॉल से इसे चिपका दे रही हूँ। आपके पास फेविकॉल हो या ग्लू गन हो, आप उसकी मदद से इसे इस तरह से चिपका सकते हैं। तो देखिए इस तरह से राउंड में इसे चिपका दिया है। इस तरह से ही इसे चिपकाने के बाद ये काफ़ी सुंदर लगने लगा है, क्योंकि जो हमारा केक का बेस है वो भी गोल्डन कलर में है, तो बहुत ही अच्छा सा इसमें गेटअप आ रहा है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिस्ते के जो छिलके होते हैं उसे हम एक एक करके इस तरह से लेंगे और यहाँ पे मैं अब इसे इस तरह से जो अपना ग्लू गन होता है उसकी ही मदद से मैं इसे इस पे थोड़ा थोड़ा लगाते जाऊँगी और इस तरह से चिपकाते जाऊँगी। तो ये भी आप आपके घर में जो भी ग्लू गन हो या फेविकॉल हो उससे आप इसे चिपका सकते हैं। बहुत ही आराम से फटाफट इस चिपक जाता है। एक सर्कल देखिए मिरर के साइड में इस तरह से मैंने चिपका लिया है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो इसी तरह से अब हम जजमेंट से ही बीच-बीच में शेल के जो छिलके हैं उसके बीच में इस तरह से चिपकाते जाएंगे तो एक पैटर्न जैसा बन जाएगा, फ्लावर जैसा बनने लगेगा। तो इस तरह से हमें इसे चिपकाते जाना है बहुत ही आराम से और बहुत ही झटपट ये चिपक जाता है और पूरा रेडी हो जाता है। केक के बेस पे देखिए पूरी तरह से मैंने ये पिस्ता के छिलके को चिपका दिया है, कितना सुंदर दिखने लगा है। इस तरह से ही अगर आप रख रहे हैं तो भी बहुत सुंदर लगेगा। लेकिन यहाँ पे मैं ये गोल्डन कलर का जो पेंट है उसे यूज़ कर रही हूँ। तो मेरे घर में ये गोल्डन कलर का पेंट पड़ा था तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास हो तो लगाएं, नहीं तो ऐसे ही बहुत सुंदर दिखता है। जो पिस्ता का छिलका होता है उसका ही नेचुरल कलर बहुत सुंदर होता है, लेकिन मैं इसे यहाँ पे थोड़ा सा गोल्डन कलर से इस तरह से टच दूँगी। तो यहाँ पे मैंने पतला वाला जो छोटा वाला ब्रश होता है बच्चों का, वही ब्रश ले लिया है और उसे इस तरह से जो छिलके के अंदर के तरफ इस तरह से खड्डा जैसा होता है उसमें इस तरह से इसे कलर करते जा रही हूँ। तो इस तरह से पूरे छिलके में मैं इस तरह से कलर कर लूँगी और मैं पूरा वीडियो नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो फिर काफ़ी लंबा हो जाता है, तो थोड़ा-थोड़ा मैं दिखा दे रही हूँ जिससे कि आपको आइडिया मिल सके। तो इस तरह से ही पूरे छिलके में हम कलर कर लेंगे। पूरे छिलके में देखिए मैंने कलर कर दिया है, कितना सुंदर ये लगने लगा है। और इसे अब हम एक घंटे के लिए रख देंगे सूखने के लिए। ये बहुत ही जल्दी सूख जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि पिस्ते का छिलका थोड़ा लकड़ी टाइप का होता है तो बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाता है। तो देखिए ये बहुत अच्छी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसमें हम लटकन लगा देंगे। तो पीछे की तरफ इस तरह से मैं गोल्डन कलर का इस तरह से लेस ले ली हूँ और इसे इस तरह से ग्लू गन्स की हेल्प से इसे चिपका दे रही हूँ कि कहीं भी हम इसे लटकाएं तो बहुत ही आसानी से ये लटक जाए। तो देखिए बहुत ही सुंदर सा हमारा एक DIY wall decor piece ready हो गया है। इस तरह के पीस आप ऑनलाइन सर्च करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही सुंदर लगता है लेकिन बहुत कॉस्टली होता है। तो इस तरह से हम घर में पड़े वेस्ट चीज़ों से ही इसे बना सकते हैं और बनाने में बिल्कुल मेहनत और टाइम नहीं लगता है और बहुत ही सुंदर सी चीज़ हमारी रेडी हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, आप लोगों के लिए यूज़फुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस कर देना कि मेरी आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.